वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार, मैं Shivangi Singh study for civil services में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी, test का फायदा उठा रहे होंगे, अच्छे से कमेंट डाउन कर रहे होंगे अपना स्कोर और अपनी गलतियों से सीख रहे होंगे, अपने स्टेटिक स्टेटिक सिलेबस को अच्छे से रिवाइज कर रहे होंगे। 69th bpsc 2023 के लिए test नंबर 8 होगा। फुल हिस्ट्री का test नंबर 2 है, test नंबर 6 किया था हमने फुल हिस्ट्री 1 का, इसमें भी कंबाइंड हिस्ट्री होगी, हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है और इन सवालों को, बताई गई चीजों को अगर आप अच्छे से कर लेते हैं तो जो सबका सही हो रहा है वो तो आपका सही हो ही जाएगा, उसके अलावा भी आपके दो चार क्वेश्चंस ठीक हो जाएंगे। तो ड्रिल सेम है, साथ साथ test अटेम्प्ट कीजिए, अपना स्कोर कमेंट डाउन कीजिए और जरूर कीजिए। मैं बार बार बोल रही हूँ इस चीज को, आपका फायदा है इसमें। अपनी मिस्टेक्स को एनालाइज कीजिए और फिर उनसे सीखिए कि आपको किन चीजों पे ज्यादा ध्यान देना है। Test से बहुत सारी चीजें तैयार होती हैं, आपका कौन सा एरिया वीक है, अच्छा आप, आपको याद था लेकिन आपने गलती कर दी, आपको याद ही नहीं आया, ऐसे वाले कैटेगरीज में डिवाइड करके अपनी तैयारी को उस हिसाब से कीजिए। और अगर आप अपनी तैयारी को और मजबूती देना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा क्रैश कोर्स, जो कि बहुत ही लिमिटेड मटेरियल, बहुत ही कम पेजेस और बहुत ही ज्यादा चांसेस सिलेक्शन के। डिटेल्स आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेक कर सकते हैं। बाकी शुरुआत कर रहे हैं हमारी test नंबर 8 की, sectional test होगा, साथ साथ अटेम्प्ट करना है आपको। शुरू कर रहे हैं, धन्यवाद।
तो test नंबर एट होगा हमारा, सेक्शन वाइज test eight, history का test है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सही विकल्प आपको चुनना है, करेक्ट ऑप्शन है ना। तो ये क्या बोल रहा है, अजातशत्रु का मंत्री वर्षकार राजगृह में महात्मा बुद्ध से मिला था। महापद्मनंद जो थे मगध के, उनको अपरो परुशरम के नाम से भी जाना जाता था। और पाटलिपुत्र को किसने स्थापित किया था? उदयभद्र ने। बताइए, आंसर ए हो जाएगा। इंपॉर्टेंट वाले पॉइंट्स तो देखिए आपको सारे प्रिपेयर करनी है, अब तक तो आपको खैर ड्रिल पता चल गई होगी। दूसरा, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? करेक्टली मैच पूछ रहा है। राजवंश और संस्थापक, हर्यंक के बिंबिसार, कण्व के वासुदेव, सातवाहन के सिमुक और वाकाटक राजवंश के आपके विंध्य शक्ति। आंसर बताइए, ई हो जाएगा। हर्यंक के बिंबिसार हैं, कण्व के वासुदेव हैं, सातवाहन के सिमुक, ठीक है सारे। थर्ड, निम्नलिखित में से किसने कर्नाटका में जो आपका हासन जिला है वहां पे गोमतेश्वर का आपने सुना भी होगा, जब उनका राज्याभिषेक वगैरह होता है तो पेपर में बहुत news वगैरह भी आती है, तो जब उनका, तो वो जो है गोमतेश्वर का इंस्टॉल किया था श्रवण बेलगोला में स्टैचू। कुमारपाल वन ने, सिंह विष्णु ने, राजराज चोल वन ने, अमोघ वर्ष ने। आंसर ई हो जाएगा आंसर। तो ये आपके जो थे ये हसन डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका में है, चामुंडराय ने इस स्टैचू को इंस्टॉल करवाया था, ठीक है।
चलिए फोर्थ, निम्नलिखित में से कौन था जो दिल्ली का सुल्तान था जिसने एक पेंशन डिपार्टमेंट बनाया, दीवाने इश्तिहाक? FST, MBT, Ghiyasuddin Balban, Sher Shah Suri. Answer FST. ये बड़े इंपॉर्टेंट है, एफएसटी और एमबीटी नहीं बनवाए हैं ज्यादातर, तो दीवाने इश्तिहाक था आपका पेंशन डिपार्टमेंट। फिफ्थ, जौनपुर के काजी मुल्ला मोहम्मद यजदी ने किसके खिलाफ, अगेंस्ट हुम ही इशूड अ फतवा? इल्तुतमिश के अगेंस्ट, एमबीटी के, अकबर, अलाउद्दीन खिलजी। आंसर अकबर के अगेंस्ट इन्होंने फतवा जारी किया था। किसने किया था ये भी पूछ सकता है, तो उल्टा भी प्रिपेयर कर लो। सिक्स्थ, किस राजवंश एक मुस्लिम रूरल थे, कौन सी डायनेस्टी के थे जिन्होंने कहा था कि जो आगे के जो उनके टाइम पीरियड में वो हुआ करेंगे ना सेलिब्रेशंस, वो 21 दिन चलेंगे केवल? तुगलक, लोदी, ममलुक, सैयद। ये आपका एफएसटी ने कहा था, फिरोज शाह तुगलक। सेवेंथ, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, चूज द करेक्ट ऑप्शन। ये बोल रहा है मीर आतिश को क्या बोलते थे? दरोगा तोपखाना मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में। और फाइनेंस मिनिस्टर कौन था अष्टप्रधान में? मजूमदार। और जब बाबर ने आक्रमण किया इंडिया पे तो वो बादशाह था काबुल का। आंसर ठीक है सारे। एट्थ, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन ने उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज, रेजोल्यूशन ऑफ पूर्ण स्वराज, बताइए कौन से सेशन में पास हुआ था? ईयर भी दे दिया आपको, Lahore, Calcutta, Madras, Ahmedabad, none of the above. A Lahore आपका सेशन था, आप जानते हैं, पंडित नेहरू इसके अध्यक्ष थे। व्यक्तिगत सत्याग्रह रट जाना चाहिए, इतनी बार करा चुकी हूँ। स्टार्ट किया महात्मा गांधी ने 1940 में। पूछ रहा है तीनों सत्याग्रही के नाम मैं ऑलरेडी करा चुकी हूँ question. First Brahmadatta, second Jawaharlal Nehru, Vinoba Bhave third. Correct option C हो जाएगा केवल, सिर्फ सेकंड सही है। कितनी बार बता दिया, ब्रह्मदत्त तीसरे थे, विनोबा भावे फर्स्ट थे। भारत छोड़ो, क्विट इंडिया, किसने इस नारे को गढ़ा था, कॉइन किया था? Mahatma Gandhi, Yusuf Meher Ali, Jawaharlal Nehru, Ramji Maloji Sakpal, none of the above, more than above. Yusuf Meher Ali बहुत ही फेमस, याद रखिएगा प्लीज, ठीक है। और 8 अगस्त 1942 को गवालिया टैंक पे ये रेजोल्यूशन पास हुआ था, क्विट इंडिया रेजोल्यूशन। ये बोल रहा है कौन से रूलर ने तरपन्य फ्री कर दिया था सारे भिक्षुओं के लिए? Bimbisara, Shishunaga, Mahapadmananda, Chandragupta Maurya, none of the above. कराया हुआ क्वेश्चन है, नदी पार करने पे जो शुल्क लगता था, फीस लगती थी वो। इख्तियार अल दिन बख्तियार खिलजी ने उदंतीपुरी बिहार शरीफ को कब उसके ऊपर विजय प्राप्त की थी, ये पूछ रहा है अभी ये। ईयर 1196, 1197, 1198, 1199। आंसर 1198 एडी।
थर्टींथ, 1324 में गयासुद्दीन तुगलक ने तिरहुत state को तुगलक एम्पायर में मिला दिया था और उसका नाम जो है वो बिहार के किसी डिस्ट्रिक्ट पे रख दिया था। बताओ किस पे? नालंदा, समस्तीपुर, लखीसराय, दरभंगा। test प्रिपेयर करने से आपका दिमाग शार्प होता चला जाएगा, स्पीड बनती चली जाएगी आपकी। ई हो जाएगा आंसर। ये क्या हुआ था, जो गयासुद्दीन तुगलक था वो दिल्ली से आ रहा था, वापस जा रहा था बंगाल कैंपेन करके, तो उसने कर्नाट डायनेस्टी के हरसिंह देव को हरा दिया और तिरहुत को, मिथिला, मिथिला वाला जो पार्ट है उसको मिला दिया था आपके तुगलक एम्पायर में, और नाम क्या रखा था? भागलपुर। फोर्टीन्थ, प्लासी का युद्ध के बाद बिहार की वास्तविक शक्ति, रियल पावर किसके पास चली गई थी? राजा राम नारायण के पास, बाबू कुंवर सिंह के पास, मकफूर अहमद अजाई के पास, सैयद हसन इमाम के पास। आंसर ए। कब हुआ था ये, जरा डेट कमेंट करके बता दो भाई फटाफट से, है ना। फिफ्टींथ, किसने देवपाल को राष्ट्रकूट और प्रतिहार वंश के सभी शासकों में सर्वश्रेष्ठ शासक माना है? Best ruler. Suleiman, Ibn Battuta, Alberuni, Itsing. Suleiman ने, ठीक है, अरब का यात्री था ये। 16, अकबर ने मिथिला के राजपूत नरेश डैश को पराजित कर दिया, मैथिली ब्राह्मण महेश ठाकुर को मिथिला क्षेत्र में राजस्व वसूलने का अधिकार दे दिया। ऐसा हुआ कब? 1572, 1575, 1574, 1576। 1574। आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करना है, ईयर पता होना चाहिए। अम, बिहार यात्रा पे आया अब्दुल लतीफ ईरान से, और मोहम्मद सादिक आया बिहार, और राजकुमार परवेज जो है सूबेदार बना बिहार का। आंसर बताइए। ई है आंसर, मैं आपको ईयर लिख के दे रही हूँ, अपने आप से अरेंज कर लेना। 1608, और ये सादिक 1619, और ये आपका 1621। 18, यूसुफ आदिल शाह द्वारा 1489 में स्थापित बीजापुर को कौन से मुगल शासक ने मुगल साम्राज्य में मिलाया 1686 में? औरंगजेब ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, गयासुद्दीन बलबन ने, एफएसटी ने। औरंगजेब ने। एक इटालियन ट्रैवलर, नाम पता है आपको, निकोलो कॉन्टी, बहुत बार बताया जा चुका है, ये विजयनगर आए थे फिफ्टीन सेंचुरी में। कौन थे राजा उस वक्त? विरूपक्ष राय, देवराय वन, प्रौढ़ राय और बुक्का वन। देवराय प्रथम का टाइम पीरियड है ये, ठीक है, और इनका जो टाइम पीरियड था आने का वो था 1420 से 1421। तुलुव डायनेस्टी के ये शासक थे, आपको पता होगा। 20, अवध के निम्नलिखित में से किस नवाब ने सबसे अधिक समय तक, लॉन्गेस्ट पीरियड तक कौन से नवाब रहे? नसरुद्दीन हैदर, मोहम्मद अली शाह, अमजद अली शाह, वाजिद अली शाह। ये क्वेश्चन इस टाइप के पहले test में अगर करा दिए गए हैं और दोबारा आ रहे हैं और आपके गलत हो रहे हैं तो देखिए गलती वो आपकी है फिर, ठीक है। ये रहे थे 1827 से 1837।
मोहम्मद अली शाह 1837 से आपके 42 तक, ये 42 से आपके 47 तक, 18 ही चल रहा है ये, और ये 47 से 56, ये तो वो आपके 1857 के रिवोल्ट से जस्ट पहले तक वाजिद अली शाह थे। 21 अपने शासनकाल के दौरान निजामुद्दीन मोहम्मद खलीफा को आ, किसने अपॉइंट किया था दीवाने कुल? अकबर ने, बाबर ने, औरंगजेब ने या फिर शाहजहां ने? दीवाने वजीर, वजीर या फिर दीवाने कुल एक ही होता था, बाबर ने किया था। 22 स्वतंत्र भारत के प्रथम मंत्रिमंडल, कैबिनेट ऑफ फ्री इंडिया की बात हो रही है, संचार मंत्रालय किसके पास था? आपको पोर्टफोलियो पता होने चाहिए। सरदार बलदेव सिंह, राजकुमारी अमृत कौर, सी एच भाभा, रफी अहमद किदवई। रफी अहमद किदवई के पास था, याद रखिएगा आप, आपको पता होना चाहिए। सरदार बलदेव सिंह सरदार हैं तो मतलब रक्षा कर सकते हैं हमारी, इस तरीके से याद कर लीजिए। डिफेंस मिनिस्ट्री में थे, राजकुमारी अमृत कौर हेल्थ में थी, अमृत है ना, अमृत से याद कर लो हेल्थ। और सी एच भाभा ऐसे थोड़ा सा C for C for C H Bhabha, C for commerce. Twenty three, ऐसे ट्रिक्स लगा सकते हो थोड़ी बहुत। निम्नलिखित में से किसने दरभंगा में एक किले और जामा मस्जिद का निर्माण कराया था? Alauddin Khilji, Ghiyasuddin Balban, MBT, Aurangzeb, none of the above. MBT, ठीक है ना। ये सुल्तान रहे थे दिल्ली के 1325 से 1351 तक। 24 1504 में डैश एवं बंगाल के नवाब अलाउद्दीन के बीच क्या हुआ था? युद्ध हुआ था, फिर एक ट्रीटी साइन हुई थी और उसमें अलाउद्दीन ने सिकंदर लोधी का प्रभुत्व या फिर आधिपत्य स्वीकार कर लिया था नॉर्थ बिहार पे। जहांगीर, बहादुर शाह वन, शाहजहां, औरंगजेब। ये आपका जो ट्रीटी थी ये सिकंदर लोधी और आ, हुई थी नवाब अलाउद्दीन ऑफ बंगाल के बीच में, ठीक है, तो इनमें से कोई नहीं है। 1856 में लोटा विद्रोह कराया हुआ है या नहीं कराया हुआ है, ईमानदारी से बताना। स्टेटिक gk का वीडियो अब तक नहीं देखा आप लोगों ने तो गलती कर रहे हैं आप। भागलपुर, मुजफ्फरपुर, कैमूर, जहानाबाद, इतना फेमस क्वेश्चन है, अब तक ये आपको रट जाना चाहिए। मुजफ्फरपुर के जो जेल के इनमेट्स थे उनमें ये विद्रोह हुआ था। 26 1916 में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 31वें सेशन, आईएनसी का थर्टी फर्स्ट सेशन, बिहार को किसने रिप्रेजेंट किया था? जयप्रकाश नारायण, बैकुंठ शुक्ल, राजकुमार शुक्ल, यदुनंदन शर्मा। पता होना चाहिए आपको, राजकुमार शुक्ल। और इसके अध्यक्ष कौन थे? अंबिका चरण मजूमदार। 27 अनहलवाड़ निम्नलिखित में से किस राजवंश की राजधानी था? कैपिटल पूछ रहा है। चालुक्य, गुजरात के चालुक्यों की, कालचुरी, छेदी, परमार्स ऑफ मालवा, चहमान्स ऑफ शाकंभरी। गुजरात के चालुक्यों की राजधानी थी, पता होनी चाहिए आपको। 28 कहां से निर्मित बुद्ध की मूर्ति, ब्रॉन्ज स्टैचू ऑफ बुद्धा, कहां से मिली है? कांगड़ा, सुल्तानगंज, मनकुंवर, भोजपुर।
बी, सुल्तानगंज से मिली है। 29 किस वाइसरॉय ने 1879 में अफगानिस्तान पर बाह्य नियंत्रण एक्सटर्नल कंट्रोल स्टैब्लिश किया था? लिटन, रिपन, डफरिन, इरविन। भाई लिटन का टाइम पीरियड चल रहा था जब ये सब पॉलिसीज आ रही थी। 30 1809 में गवर्नर general लॉर्ड मिंटो प्रथम के नेतृत्व में डेविड सिटान डेलीगेशन, डेलीगेशंस मैं आपको पहले भी काफी करा चुकी हूँ, कर्क पैट्रिक और वो सब कुछ इसमें हो गए, तो सारे अपने रिवाइज करते रहो। सिंध, काबुल, ईरान, तिब्बत, सिंध में भेजा था ये, ठीक है। 31 कौन सी घटना इवेंट जो है वो लॉर्ड हेस्टिंग से रिलेटेड है? सगौली की संधि, बॉम्बे प्रेसिडेंसी का बनना, वेलोर म्यूटनी। बी वन और टू, जो ये वेलोर म्यूटनी हुई थी ये 1806 में हुई थी। इस टाइम पे वाइसरॉय थे आपके सर जॉर्ज बार्लो, नाम सुना होगा आपने। और ये आपके लॉर्ड हेस्टिंग्स के टाइम की है, ठीक है। अच्छा, हेस्टिंग्स का टाइम पीरियड देख लो, 1813 से 1823 रहा है। 32 आपके general Hugh Wheeler commanding officer थे किस सिटी में रिवोल्ट ऑफ 1857 के टाइम पे? कानपुर, आपका लखनऊ, बरेली, पटना। कानपुर में थे। 33 निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है, नॉट करेक्टली मैच्ड? नाम और संबंध पूछ रहा है। एल्बर्ट मेयर का इटावा पायलट प्रोजेक्ट से, ब्रिटिश गवर्नमेंट का ग्रो मोर फूड कैंपेन से, Mother Teresa Sevagram project, Francisco de Almeida blue water policy. मतलब अगर ये गलत होता है तो क्या करूंगी मैं, बताओ। मदर टेरेसा कहां से जुड़ी होंगी सेवाग्राम से? सेवाग्राम प्रोजेक्ट से थे एम के गांधी, महात्मा गांधी। 34 अवध के निम्नलिखित नवाबों में से सबसे लंबे तक, लॉन्गेस्ट पीरियड फिर से पूछ रहा है ये, ये तो रिपीट हो गया क्वेश्चन है ना, ऊपर करा चुकी हूं मैं, कोई नहीं। 35 तो एक क्वेश्चन कम हो गया आपका, है निम्नलिखित, मुझ पे उधार रहा आपका एक क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसने 1889 में अहमदिया आंदोलन शुरू करा? Mirza Ghulam Ahmad, Mohammad Ali, Mirza Mansoor Ahmad, Shibli Nomani, none of the above. बहुत फेमस है मिर्जा गुलाम अहमद, है ना। 36 निम्नलिखित में से किसके द्वारा 1878 में राजमुंद्री सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना हुई थी? आपका तंगुतुरी प्रकाशम, वीर सलिंगम पंटलू, ज्योतिराव फुले, राजा राम मोहन रॉय। वीर संगलम पंटलू। 37 बामाबोधनी पत्रिका, ये एक मंथली जर्नल था, कौन एडिट करते थे इसको 1863 में? उमेश चंद्र दत्ता, रास बिहारी घोष, भूपेंद्रनाथ बसु, सी आर दास, कौन करते थे? उमेश चंद्र दत्ता। 38 कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। रिश्रा सुना होगा आपने, पहली जूट मिल थी वो शुरू हुई, स्टील पहली बार प्रोड्यूस होना स्टार्ट हुआ और फर्स्ट टेक्सटाइल मिल लगी बॉम्बे में, प्रथम कपड़ा मिल।
बी है आंसर। ईयर पता होने चाहिए। 1855 स्टील हुआ शुरू 1874 से और ये आपका 1854 39 फिर से वही question, chronological order. Barrackpore mutiny, Berhampur Vellore rebellion. देखा मैंने आपको बताया था ईयर, लीडर का नाम, क्षेत्र, ये सब पता होना चाहिए। बी हो जाएगा। बैरकपुर आपकी थी 1824, बेरहामपुर थी 1857, वेलोर था आपका 1806। 40 सल्तनत काल के दौरान आ, कौन रॉयल कॉरेस्पॉन्डेंस के इंचार्ज थे? शाही पत्रचार के प्रभारी। दीवान इंशा, रिसालत, काजा, सद्र उस सुदर। दीवान इंशा थे। रिसालत कौन से थे? फॉरेन मिनिस्ट्री वाले थे, है ना। और आपके दीवान काजा कौन होते थे? ये जुडिशियल डिपार्टमेंट के हेड होते थे, न्यायिक विभाग के। और सदर उस सुदर कौन होते थे? जो रिलीजन, धार्मिक मामलों को देखते थे। 41 संथाल विद्रोह 1855 से 56 के टाइम पे राजमहल हिल्स के टाइम पे हुआ था। ये राजमहल हिल्स कहाँ आती थी तब? बंगाल, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, बिहार। बिहार में आती थी, पता होना चाहिए आपको, ठीक है ना। 42 1831 में कोल म्यूटिनी हुई, कहाँ? रांची, सिंहभूम, हजारीबाग, पलामू, सारी जगह इफेक्टेड थी, ठीक है। सुना होगा आपने, बुधो भगत लीडर हुआ करते थे यहाँ के। 43 निम्नलिखित को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री का विद्रोह, बाईसवीं का और सिक्सटी सिक्स्थ का। ई हो जाएगा। वही बात है, ईयर का खेल है तो थोड़ा सा मुश्किल होते हैं क्वेश्चन 1844 पर आपके लिए क्या मुश्किल है, आप हमसे पढ़ रहे हैं। हाँ स्लो थोड़ा सा। 44 निम्नलिखित में से किसने उस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी जिसमें कांग्रेस पार्टी डिवाइड हो गई थी मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट्स में, नरमपंथी और उग्रवादी में? मदन मोहन मालवीय, रास बिहारी घोष, लाल मोहन घोष और बिशन नारायण धर। रास बिहारी बोस की अध्यक्षता थी, बहुत ही फेमस है, है ना। सूरत सेशन इसको बोलते हैं, उन्नीस सौ, जल्दी बताओ, सात। फोर्टी फाइव श्रीरंगपट्टनम की संधि, ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम, कौन से एंग्लो मैसूर वॉर इससे खत्म हुआ था? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। सी, थर्ड हुआ था इससे खत्म, है ना। ईयर 1792। फोर्टी सिक्स 1775 से 1782 तक चले प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर जो है वो चला था। तो कौन सी ट्रीटी नहीं साइन हुई थी इसके बीच में, नहीं पूछ रहा है। पुरंदर, सालबाई, बसीन, सूरत।
तो ये बसीन की संधि नहीं साइन हुई थी। देखो पहले एंग्लो एंग्लो मराठा वॉर का टाइम पीरियड दे दिया, पुरंदर की ट्रीटी साइन हुई 1776 में, सालबाई की हुई थी आपकी 1782 में, और एक सूरत की हुई थी सबसे पहले 1775 में। और ये जो ट्रीटी ऑफ बसीन है ना, ये दूसरे एंग्लो मराठा वॉर के टाइम की है, 1802 की है ये। 47 कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है, not matched, dynasty और फाउंडर पूछ रहे हैं। Khilji, Jalaluddin Khilji, Tughlaq dynasty MBT, Sayyid dynasty Khizr Khan, Lodi dynasty Bahlol Lodi. B हो जाएगा। पता होगा आपको तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? गियासुद्दीन तुगलक, जीटी। <laughs> 48 कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें। गुरु नानक का जन्म, मीराबाई का जन्म, नामदेव का जन्म, संत तुकाराम का जन्म। ये इंपॉर्टेंट संत है, इनके आपको थोड़ा सा ईयर वगैरह याद रखना पड़ेगा। ये हो जाएगा आंसर। 1469 गुरु नानक देव जी, मीराबाई आपकी 1498, नामदेव 1270 और ये 1608। 49 सही पूछ रहा है। दीवाने खैरात चैरिटी वाला डिपार्टमेंट, दीवाने बंदगान स्लेव वाला, इश्तिहाक पेंशन वाला। एक तो इनमें से प्रिपेयर्ड है ही आपका, सारे सही हैं, अब तीन प्रिपेयर कर लो। 50 निम्नलिखित में से किसने एक कृषि विभाग, एक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बनाया? दीवाने कोही, MBT, Ghiyasuddin Tughlaq, FST, Alauddin Khilji, none of the above, more than above. बहुत फेमस है, एमबीटी ने बनाया था ये डिपार्टमेंट। गलत कौन सा है? इनकरेक्ट। बदायूं का बामा, जामा मस्जिद इल्तुतमिश, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कुतुबुद्दीन ऐबक, हजार सुतून अलाउद्दीन खिलजी, जामा मस्जिद जहांगीर। डी जामा मस्जिद शाहजहां, ये तो बता ही देते हैं आप, ये तो मतलब कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए इन वालों में तो, है ना। हजार सुतून क्या थे? ये पिलर्स थे एक्चुअली। 52 पंडित शिव नारायण अग्निहोत्री 1887, देव समाज, बताइए कहाँ स्टैब्लिश हुआ था? तीन चार क्वेश्चन तैयार हो जाते हैं ऐसे। Lahore, Calcutta, Madras, Lucknow, very famous Lahore. कौन से वाइसरॉय के टाइम पे तिब्बत को पूरी तरीके से ब्रिटिश एम्पायर में मिला लिया गया था? Ripon, Curzon, Mayo, Reading, none of the above, more than above. Curzon का टाइम पीरियड था और साल था 1903। 54 कौन सा विकल्प गलत है? इनकरेक्ट। राज्य और लोक नृत्य, states and folk dances, Assam, Bihu, Orissa, Tarangmel, Chhattisgarh, Gaur Maria, Kerala, Ottamthullal. तो बता सकते थे आप, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। आपका तरंगमेल जो है ना, ये, ये गोवा का है। 55 1857 के विद्रोह के टाइम पे कौन सा ब्रिटिश अधिकारी बनारस में था? John Nicholson, sir Colin Campbell, Henry Lawrence, colonel James Neill. D हो जाएगा कर्नल जेम्स नील। देखो आपके निकोलसन थे दिल्ली में, कॉलिन कैम्पबेल थे आपके कानपुर में, और हेनरी लॉरेंस कहाँ थे? लखनऊ में।
मद्रास प्रेसिडेंसी में जस्टिस मूवमेंट सुना होगा आपने, किसने स्टार्ट किया था? C N Mudaliar, T M Nair, P Thyagaraj, E V Ramaswamy Naicker, ये सारे ही इन लोगों इस मूवमेंट से जुड़े हुए थे। नॉन ब्राह्मण्स का लेजिस्लेचर में प्रतिनिधित्व है ना, ब्राह्मणों के लिए लोक नियोजन और प्रतिनिधित्व को लेके इन्होंने यह आयोजन जो था, अ, कार्यक्रम स्टार्ट किया था। दिल्ली कोलकाता रेल मार्ग पर पटना से 193 किलोमीटर दूर सासाराम जो है आपका, वो, अ, किसका है फेमस फोर्ट और मौजोलम किसका है? शेरशाह सूरी का, हुमायूं का, इब्राहिम लोदी का, जहांगीर था का? बता ही देंगे भाई, कोई दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए, है ना। 58, 1879 में ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित में से किस देश पर बाहरी नियंत्रण स्थापित किया गया था, एक्सटर्नल कंट्रोल बनाया गया था? सिक्किम, भूटान, अफगानिस्तान, बर्मा। अफगानिस्तान पे बनाया था, ठीक है। और 1879 का टाइम था और आप देखा होगा लॉर्ड लिटन थे इस वक्त। 59 निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल के शासनकाल के दौरान 1787 में किर्क पैट्रिक प्रतिनिधिमंडल, में पहले भी करा चुकी हूँ क्वेश्चन आपका, नेपाल उसमें पूछा था आपसे और ये नाम दिया हुआ था, अब इसमें उल्टा हो गया ये। Warren Hastings, Lord William Bentinck, Lord Cornwallis, Lord Amherst, none of the above, more than above. Lord Cornwallis का टाइम था एक्चुअली ये, और कॉर्नवालिस का टाइम था 1786 से 1793, ठीक है। 60 governor general Lord William Bentinck के टाइम की बात है, कौन सी घटना हु, नहीं हुई थी उनके टाइम पीरियड में? अ, सती का उन्मूलन अबॉलिशन, ठगी प्रथा का दमन, चार्टर एक्ट 1833 का और स्टैटिस्टिकल सर्वे का बनना भारत में। डी देखो विलियम बेंटिक की बात हो रही है तो पहले तो 1828 से 1835 तक थे ये, ठीक है। और आपका, अ, ये जो स्टैटिस्टिकल सर्वे बना था ये मेयो के टाइम पे बना था, ठीक है। स-, और लॉर्ड मेयो का टाइम था 1869 से 1872, यस। 61 कौन से राज्य ने 1849 में लॉर्ड डलहौजी के व्यापगत के सिद्धांत की नीति अपनाई थी, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स अडॉप्ट किया था? सतारा, जैतपुर, संभलपुर, भगत, सबने किया था, ठीक है, याद रखना। सतारा में आ गया था 1848 में, 49 में संभलपुर में आ गया था, और जैतपुर और संभलपुर में दोनों में 49 में, और भगत में आया था 1850 में। 62 कौन से वाइसरॉय के टाइम पे ट्रीटी ऑफ बसीन साइन हुई थी? बसीन की संधि, Lord Elgin 1, John Lawrence, Mayo, Northbrook, इनमें से कोई नहीं थे, ये आपके वेलेजली थे। टाइम पीरियड था 1798 से 1805। ट्रीटी ऑफ बसीन कब साइन हुई थी? 1802 में। गलत विकल्प का आपको चयन करना है। अ, कूका मूवमेंट पंजाब का लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लिटन के टाइम पे, इल्बर्ट बिल वाली कंट्रोवर्सी रिपन के टाइम पे, और आईएनसी कब बना? बनी डफरिन के टाइम पे।
ए। कूका मूवमेंट जो था वो नॉर्थ ब्रुक के टाइम पे था। इनका टाइम पीरियड था 1872 से 1876। लिटन का था 1876 से 1880, रिपन का था 1880 से 1884, चार चार साल का चल रहा है, और इसका था 1884 से डफरिन का 1888 तक। 64, 1944 में वाइसरॉय डैश के टाइम पे फूट डालो और छोड़ो का नारा, डिवाइड एंड क्विट, किसके टाइम पे आया था ये? वेवेल, लिनलिथगो, माउंटबेटन, विलिंगडन। ये लॉर्ड लिनलिथगो का टाइम पीरियड था, है ना। और डिवाइड एंड क्विट जो है मुस्लिम लीग में ने दिया था, कराची, उम, सेशन था 1944 का। 65 डलहौजी के व्यापकत्व के सिद्धांत, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के बीच में, अ, बेसिस पे क्रोनोलॉजिकली कौन सी जगहें, अ, जो थी उनका विलय किया गया था, एनेक्स किए थी? उदयपुर, झा-, झांसी, नागपुर। पहले कौन सा बाद में कौन सा, इस हिसाब से पूछ रहा है। देखो सतारा तो अभी मैं आपको बता के आई हूँ 1848, उदयपुर 1852, झांसी फिर 1853 और नागपुर 1854। तो ये लगातार वाले हैं, ये इकट्ठा लिखे हुए हैं यहाँ पे। 66, 1806 में हुआ वेल्लोर विद्रोह, कौन से गवर्नर जनरल के टाइम पे हुआ? George Barlow, John Shore, Warren Hastings, Lord Cornwallis. Sir George Bar-, Barlow, अभी ऊपर ही बताया मैंने आपको, 1805 से 1807 का इनका टाइम पीरियड था। 67 निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रमिक क्रम में क्रोनोलॉजिकली आपको अरेंज करना। बसीन की संधि तो अब रट गई होगी आप लोगों को। ट्रीटी ऑफ बसीन, खारदा का जो युद्ध हुआ था निजाम और मराठास के बीच में, बंगाल का परमानेंट सेटलमेंट, अमृतसर की संधि रंजीत सिंह के साथ। डी हो जाएगा इसका आंसर। बसीन तो अब रटा ही गया होगा 1802, और ये खारदा वाला था 1795, और ये तो बड़ा फेमस साल है, है ना, और ये 1809। 68 निम्नलिखित में से विषम विकल्प चुने, ऑड ऑप्शन। मॉन्टेगू की घोषणा 1919, सारे 1919 के हम पूछ रहा है। Government of India act, Rowlatt act, Jallianwala Bagh massacre, कौन सा इसमें से गलत है? मतलब ऑड क्या है? पहला ही हो जाएगा ना। मॉन्टेगू का डिक्लेरेशन आया था 1917 में। 69 प्रार्थना समाज के संस्थापक, फाउंडर्स पूछ रहा है। आत्माराम पांडुरंग, गोविंद रानाडे, आरजी भंडारकर, दाडो, दादोबा पांडुरंग। तो ए हो जाएगा इसका 1 2 एंड 3। 1867 में बॉम्बे में इसको स्थापित किया गया था, ठीक। 70 मैंगलोर की संधि, ट्रीटी ऑफ मैंगलोर, कौन से एंग्लो मैसूर वॉर के टाइम पे हुई थी? पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे। ये एम एम एस याद कर लेना आप, 70 का बी है वैसे तो, देखो एम एम एस याद कर लेना, एम एम एस। पहले के टाइम पे हुई मद्रास की, दूसरे के टाइम पे हुई मैंगलोर की, तीसरे के टाइम पे हुई श्रीरंगपट्टनम की, और चौथे में मैसूर को कब्जा ही कर लिया था ब्रिटिश फोर्सेस ने, ठीक है। 71 स्वाली का युद्ध 1612 किस किस के बीच में? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और Portuguese, East India Company French, East India Company versus Dutch, East India Company versus Danes.
पता होना चाहिए आपको, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, है ना। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और पोर्चुगीज के बीच में हुआ था। 72 गलत विकल्प चुनना आपको, इनकरेक्ट ऑप्शन। राजवंश और कैपिटल्स, राजधानियां पूछ रहा है। निजाम शाही की अहमदनगर, इमाद शाही की बेरार, कुतुब शाही की गोलकुंडा, शर्की की जौनपुर। ये हो जाएगा। देखो, निजाम शाही की अहमदनगर, इमाद शाही की बेरार, कुतुब शाही की गोलकुंडा, शर्की की जौनपुर, याद कर लो। कौन दक्षिणी राज्य महाकंतर का शासक था? Ruler of Mahakantar. Mahendra, Vyagraj, Mantraj, Mahendragiri, none of the above, more than above. B Vyagraj था महाकंतर का शासक, ठीक है। ये और ये सारे दक्षिण के राज्य दिए हुए हैं। तो महेंद्र था आपका कौशल का, मंतराज होता था आपका कौरल का, स्पेलिंग पे ध्यान देना। महेंद्र गिरी होते थे आपके पिष्टपुर के। 74 कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। मलूक दास का जन्म, घासीदास का जन्म, गुरु नानक देव जी का जन्म, नामदेव जी का जन्म। ईयर लिखो, फटाफट याद करो। 1574, घासीदास हैं आपके 1756। सबके तो नहीं याद रह पाएंगे, जैसे गुरु नानक देव जी हैं इनका याद कर लो, है ना, थोड़े से बाद वाले हैं उनका याद कर लो, बहुत पुरानों का एक आध का याद कर लो तो भी अरेंज हो जाता है। 75 कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। बैटल ऑफ देवरा, देवरा का युद्ध, कन्नौज का, सिरहिंद का। आंसर डी। देवरा का हुआ आपका 1532 में, कन्नौज का तो फेमस है 1540, सिरहिंद 1555। 76 सही विकल्प का चयन करें, करेक्ट ऑप्शन। दीवाने बंदगान, एफएसटी, खैरात, अलाउद्दीन खिलजी, इश्तिहाक, बलबन। अभी ऊपर इनमें से बताई गई बातें हैं, अगर ये गलत होती हैं तो ठीक नहीं है, केवल पहला ठीक होगा भाई। आपको पता है बंदगान एफएसटी, खैरात एफएसटी, इश्तिहाक एफएसटी, तो ये सारे सेम हो जाएंगे, इन्हें हटाओ। 77 गलत विकल्प का चयन करें, चूज द इनकरेक्ट ऑप्शन। आपका अतारकिन का दरवाजा, डोरवे, इल्तुतमिश, आदिलाबाद का मकबरा एमबीटी, कुतुब मॉस्क दिल्ली, कुतुबुद्दीन ऐबक, जामा मस्जिद औरंगजेब। अभी कितनी बार बताई जाएगी जामा मस्जिद? शाहजहां। चित्तूर सिंह किससे संबंधित थे, कौन सी अपराइजिंग से? रामोसी, खासी, कोया, भील। रामोसी विद्रोह से संबंधित थे, वेस्टर्न घाट्स में ये हुआ था, 1822 से 29 तक चला पहले तो, फिर 39 से 41, ठीक है, रामोसी राइजिंग्स। 1854 का वुड्स एजुकेशनल डिस्पैच कौन से गवर्नर जनरल के टाइम पे आया था या वाइसरॉय के टाइम पे? Ellenborough, Canning, Dalhousie, Northbrook, none of the above, more than above.
ये लॉर्ड डलहाउजी के टाइम पे आया था, ठीक है। डलहाउजी कब से कब तक थे गवर्नर जनरल? 1848 से 1856। 80 1885 में वाइसरॉय डैश के शासनकाल में बर्मा को पूरी तरीके से ब्रिटिश में, अ, इंडिया में मिला लिया गया था। तो ये किसके टाइम पे होता है? Canning, Dufferin, Northbrook, Lytton. Dufferin का टाइम पीरियड था ये 1885। अभी डफरिन का ऊपर टाइम पीरियड बता के आई हूँ आपको मैं। 81 गलत विकल्प का चयन करें, choose the incorrect option. Vande Mataram Aurobindo Ghosh, Jana Gana Mana Adhinayaka Jaya He Rabindranath Tagore, Simon go back Lala Lajpat Rai, who lives if India dies Jawaharlal Nehru. भाई ये कैसे गलत कर सकते हो? वंदे मातरम बंकिम चंद्र चैटर्जी। 82 गलत विकल्प का चयन करें, चूज the incorrect option. युद्ध और विजेता, बैटल एंड विनर, सेमल का युद्ध, battle of Semal, Sher Shah Suri, Talikota, Deccan Sultanate, Haldi Ghati, Maharana Pratap, Swali, Portuguese. अभी बैटल ऑफ स्वाली ऊपर देख के नहीं आए कि इसमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जीती थी? देख के आए हो कि नहीं देख के आए हो? हैं? सामल का कब हुआ था? 1544 में। शेरशाह सूरी जीते थे और एक हिंदू किंग थे आपके, अ, मालदेव करके, वो हार गए थे। तालिकोटा बहुत ही फेमस है, 1565 दक्कन सल्तनत जीती थी, विजयनगर एम्पायर हार गई थी इससे। हल्दी घाटी तो आपको पता होना चाहिए, 1576 महाराणा प्रताप अकबर और Swali British East India Company जीती थी सोलह सौ बारह में, अभी ऊपर क्वेश्चन देखा था। 83 सही सुमेलित नहीं है, नॉट करेक्टली मैच्ड। राजवंश और राजधानियां दी हुई हैं, पांड्या, चोल, पल्लव, राष्ट्रकूट, इनकी तो रटी होनी चाहिए आपको, सारे सही दे रखे हैं, पढ़ लो इनको, इंपॉर्टेंट है ये। 84 संग्राम राज निम्नलिखित में से किस राजवंश के संस्थापक थे? संग्राम राज कदम्ब के, लोहार के, गहड़वाल के, कालचुरी के। लोहार राजवंश के संस्थापक थे। कदम्ब के कौन थे? मयूर शर्मन। गहड़वाल के कौन थे? चंद्रदेव। और कालचुरी के कौन थे? कोक्कल द्वितीय, सेकंड, कोक्कल सेकंड, याद रखना। 85 कौन सा मंदिर विजयनगर राजवंश के शासनकाल के दौरान बनाया गया था? दिलवाड़ा, बृहदेश्वर, हजाराराम, विरूपाक्ष। हजारा राम टेम्पल इंपॉर्टेंट है ये बहुत। देखो बृहदेश्वर बना था आपका चोल डायनेस्टी के टाइम पे, है ना, तंजावुर में जो है। दिलवाड़ा बना था आपका सोलंकी डायनेस्टी के टाइम पे, माउंट आबू में है। विरूपाक्ष बना था आपका चालुक्य डायनेस्टी के टाइम पे, है ना। और हजारा राम कहाँ है? हम्पी कर्नाटका में। एटी सिक्स शकारी के नाम से कौन जाना जाता था? समुद्रगुप्त, कौटिल्य, चंद्रगुप्त मौर्य, विक्रमादित्य, स्कंदगुप्त। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, याद रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि शाकों को हराया था इन्होंने, तो शकारी बोला गया था इनको। 87 विक्रमशिला नामक प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल में किसने की थी?
मतलब कौन से रूलर थे बंगाल के? बंगाल में इन द सेंस कौन से रूलर बंगाल के थे? Devpal, Mahipal, Dharmpal, Gopal, none of the above, more than above. Famous question, Dharmpal. 88 गलत चुने, इनकरेक्ट। बान भट्ट ने हर्षचरित लिखी, बिल्हन ने विक्रमदेव चरित लिखी, चंद्र बरदाई ने पृथ्वीराज रासो लिखी, हेमचंद्र ने लिखी भोज प्रबंध। सही कह रही हूँ, गलत कह रही हूँ? डी हो जाएगा आंसर। आपकी भोज प्रबंधन लिखी थी विल्लाल ने, ठीक है, क्लियर। 89 हड़प्पा सभ्यता को किस नाम से नहीं जाना जाता था? Not known by which name? Indus civilization, bronze age civilization, first urban civilization या तांबावती संस्कृति, तांबावती कल्चर। बता, तुरंत आना चाहिए आंसर, तुरंत। डी, तांबावती संस्कृति। ये सारे तो हड़प्पा के ही नाम है। 90 नवपाषाणिक स्थल गुफ्र काल कहाँ है? न्यूलिथिक साइट गुफ्र काल करा चुकी हूं मैं। हस्तिनापुर, गुवाहाटी, बस्तर, कश्मीर। कश्मीर में है भाई, है ना। गुफ्र काल का मतलब होता है पॉटर्स कैविटी। क्या होता है अर्थ? कुलाल, कुम्हार की गुफा। बुद्ध के जीवन से संबंधित बौद्ध धर्म का कौन सा प्रतीक उनके घटना से संबंधित नहीं है? सिंबल्स पूछ रहा है। बर्थ, लोटस एंड बुल, कमल एवं सांड, ज्ञान की जब प्राप्ति उन्हें पीपल, बोधि ट्री, रेनंसिएशन मतलब गृह त्याग उनका एलिफेंट से, निर्वाण, फुटप्रिंट। सी हो जाएगा। जो उनका गृह त्याग था ना, ये दर्शाया गया है घोड़े से, हॉर्स। 92 दिल्ली सल्तनत में सबसे बड़ा साम्राज्य किसका था? और लास्ट टर्किश सुल्तान दिल्ली सल्तनत का कौन था? दो सवाल हैं ये। MBT Nasruddin Mohammad, Alauddin Khilji Nasruddin Mohammad, MBT Alauddin Sikandar Shah, Alauddin Khilji, Alauddin Sikandar Shah. तो ये तो आपको पता होगा एमबीटी का था, है ना, 23 प्रांतों में डिवाइडेड था, और नसरुद्दीन महमूद था लास्ट टर्किश सुल्तान, जो कि लास्ट सुल्तान था तुगलक डायनेस्टी का। 93 जौनपुर की स्थापना निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने की थी? जौनपुर, ठीक है। और किसने फिर जौनपुर को स्टैब्लिश कराया था? मतलब किसकी मेमोरी में हुई थी, किसकी याद में हुई थी और किसने कराई थी? गियासुद्दीन की याद में अलाउद्दीन खिलजी ने, एमबीटी की याद में अलाउद्दीन खिलजी ने, गियासुद्दीन की याद में एफएसटी ने, एमबीटी की याद में एफएसटी ने। डी हो जाएगा, ठीक है। ये आपकी ईयर था 1359, ठीक है। आ, ऐसा था, एफएसटी ने बनवाया था, अपने कजन थे ये उनके, जौना खान इनको बोलते थे, एमबीटी। 94 किसने सुल्तानगढ़ी का मकबरा बनवाया और कब? इल्तुतमिश 1231, अकबर 1232, अकबर 1233, इल्तुतमिश 1234।
ये इल्तुतमिश ने बनवाया 1231 में, ठीक है। और किसकी याद में बनवाया था ये जानते हैं आप? आ, अपने बेटे नसरुद्दीन महमूद की याद में, ठीक है। इसको पहला इस्लामिक मकबरा कहा जाता है, फर्स्ट इस्लामिक टोम। 95 पांड्य साम्राज्य को दिल्ली सल्तनत के किस वंश में ने एनेक्स किया था, वंश में अपने में मिला लिया था? स्लेव डायनेस्टी ने, गुलाम वंश ने, खिलजी, तुगलक, लोदी। खिलजी वंश ने किया था ऐसा, है ना। अलाउद्दीन का general था मलिक काफूर, जो अपने साउथ के कॉन्क्वेस्ट पे गया था, आपने पिक्चर देखी होगी, उसमें जो वो लड़का है जो नीरजा में भी है, <laughs> आप पिक्चरों से बता पाती हूँ मैं, है ना। उसका नाम नहीं याद आता है मुझे, गोरा सा लड़का है कर्ली बालों वाला, वो उसने रोल प्ले किया था ना मलिक काफूर का। 96 दिल्ली सल्तनत को निम्नलिखित में से किस वंश के शासनकाल के टाइम पे दीवार दीवान अमीर कोही ये डिपार्टमेंट जो है बनवाया था और ये किससे रिलेटेड था? तुगलक डायनेस्टी लैंड रेवेन्यू, आपका सैयद डायनेस्टी लैंड रेवेन्यू भू राजस्व है ये, और Tughlaq dynasty agriculture, Sayyid dynasty agriculture. C ये तो आपने पढ़ा होगा, है ना, एमबीटी ने बनवाया था ये। 97 1931 में एक बुक पब्लिश हुई Mohenjodaro and the Indus civilisation, पहली किताब थी ये इंडस सिविलाइजेशन पे लिखी जाने वाली। किसने लिखी है? James Prinsep, Colin Mackenzie, Alexander Cunningham, Dayaram Sahni. Answer तो इनमें से कोई नहीं है एक्चुअली, ये हो जाएगा इसका आंसर। आंसर है इसका John Marshall, sir John Marshall. 98 किसने महाराजा रंजीत सिंह को के शासनकाल में अर्थव्यवस्था मंत्री के कार्य की देखरेख की थी? मिनिस्टर ऑफ इकोनॉमी कौन थे महाराजा रंजीत सिंह के? Fakir Azizuddin, Bhagwan Das, Mohkam Chandra, Hari Singh Nalwa, none of the above, more than above. Bhagwan Das थे, ठीक है, जो इकोनॉमी देखते थे, और फकरी फकीर अजीजुद्दीन ना इनके फॉरेन affairs देखते थे, फॉरेन मिनिस्टर थे। महारानी जिंदन कौर को जो पेंशन दी जानी थी उसको घटा के कर दिया 48,000। तो पहले कितनी थी बहरोवाल की संधि के हिसाब से जो उनको मिलने वाली थी? 2 लाख, 1.5 लाख, 2.5 लाख, 5 लाख। मतलब बताओ 1.5 लाख रुपए साल के मिलने वाले थे, उसको घटा के कर दिया 48,000। सोच रहे हैं? चलिए भाई मुस्कुराइए। अंग्रेजों ने बंगाल में अपनी प्रथम कोठी शाहशुजा की अनुमति से किस वर्ष बनाई थी? फर्स्ट कोठी इन बंगाल 1650, 51, 52, 53। बी पता होना चाहिए आपको, है ना। ये इन्होंने फिर 1698 में सूबेदार अजी मुशन ने जमींदारी देती थी सुतानती, कालीकट और गोविंदपुर की कंपनी को। पढ़ा है ना ये तो?
तो भैया फटाफट से स्कोर कर दो कमेंट अब, है ना। स्कोर कमेंट करना बहुत जरूरी है, तभी तो पता लगेगा ना कि आपने कितना स्पीड के साथ, एक्यूरेसी, दिमाग चलना, याद आना, सारी चीजें एक साथ मिलनी चाहिए, ठीक है। और ऑप्शंस चार वाला पैटर्न आ गया है, हम जानते हैं, लेकिन ये test जो है आपके ऑलरेडी बन चुके थे, तो इसलिए अब आप इनसे प्रैक्टिस कर लीजिए। फायदा तो है ना, मतलब आपके सौ क्वेश्चन तो तैयार हो रहे हैं ना, उनकी भी प्रैक्टिस आपको करा दी जाएगी, बेफिक्र रहिएगा, ठीक है। चलिए साथ बनाए रखिए और study for civil services को फॉलो करते रहिए। पीडीएफ के लिए ये वाले नंबर्स हैं, इन पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, बहुत बहुत शुभकामनाएं मेरी आप लोगों के साथ हैं। पढ़िए अच्छे से, मिलते हैं हम हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.